दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति हो या समाज नीति हो, इसके अंदर एक नीति होती है दबाव की नीति, और उसके अंदर कहा जाता है उसको प्रेशर पॉलिटिक्स। और प्रेशर पॉलिटिक्स खासकर दबंग नेताओं का, बड़े नेताओं का एक हथियार हुआ करता है। मैं आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि फरीदाबाद लोकसभा में आने वाली एक प्रमुख विधानसभा सीट है होडल और दूसरी प्रमुख विधानसभा सीट है हथीन। पलवल जिले में आती हैं दोनों विधानसभा सीटें। होडल के नेता हैं हथीन से चुनाव लड़ते रहे हैं। एक समय वो था कि जब उनका जो एरिया था, उनकी जो पाल थी, उसके ज्यादा गांव हथीन में हुआ करते थे। परिसीमन हुआ 2009 वाला जब, तो उस परिसीमन में उनके गांव कट करके और होडल विधानसभा में चले गए। होडल विधानसभा रिजर्व है, इसलिए उन नेताजी के लिए परेशानी शुरू हुई और वो नेता हैं चौधरी harsh kumar. हथीन से दो बार विधायक बने चौधरी harsh kumar. 1996 में हरियाणा विकास पार्टी के टिकट पर विधायक बने थे और 2005 में निर्दलीय चुनाव जीते थे harsh kumar. 1996 की सरकार में वो वजीर बने थे चौधरी बंसीलाल की सरकार में, और 2005 में वो निर्दलीय विधायक जीत करके, और क्योंकि कांग्रेस के पास पूर्ण बहुमत था, निर्दलीय विधायकों की जरूरत किसी को नहीं पड़ी थी। उसके बाद कोई भी चुनाव harsh kumar नहीं जीते। आपको बताता चलूं कि 1982 से harsh kumar चुनाव लड़ रहे हैं। 1982 में चुनाव लड़े, 1987 में लड़े, 1991 में लड़े, तीनों चुनाव निर्दलीय। विधानसभा सीट हथीन। 1996 में चुनाव लड़े, हरियाणा विकास पार्टी से चौथा चुनाव जीत गए। 2000 में पांचवां चुनाव लड़े, हार गए हरियाणा विकास पार्टी से ही। 2005 का चुनाव लड़े छठा, उस चुनाव को फिर जीते। 2005 के बाद 2009 का चुनाव लड़े सातवां, हार गए। 9 के बाद 14 का चुनाव लड़े आठवां, हार गए। 14 के बाद 19 का चुनाव लड़े नौवां, हार गए। 9 चुनाव में 2 चुनाव जीते और 7 चुनाव हार गए। 2024 के चुनाव के लिए उनकी कई रणनीति थी। रणनीति ये कि 2019 का चुनाव लड़े थे वो जननायक जनता पार्टी के टिकट पर। चाबी से ताला खोलने की कोशिश की थी, चंडीगढ़ तक का खुला नहीं था। 2014 का चुनाव वो भाजपा की पार्टी के टिकट पर लड़े थे, उसमें भी हार गए थे। 2009 का चुनाव कांग्रेस से लड़े थे, उसमें भी हार गए थे।
बात आ रही है अब 2024 की। 2024 के चुनाव से पहले चौधरी हर्ष कुमार ने जननायक जनता पार्टी को छोड़ दिया लोकसभा चुनाव से पहले, और लोकसभा चुनाव में उन्होंने कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए बिना कांग्रेस का समर्थन किया। अब अगर चुनाव लड़ना हो तो फिर चुनाव के लिए झंडा, डंडा, सिंबल, निशान ये सब कुछ चाहिए होते हैं। हर्ष कुमार हमेशा हर चुनाव में, मैंने आपको अपने कई वीडियोस में कहा है कि अपना झंडा डंडा वो बदल लेते हैं। दबंग नेता हैं, उनकी दबंगई की चर्चा है। मतलब दबंग ऐसे नहीं कि कोई गुंडई वाली बात होती है, दबंग यूं है कि बोल्ड नेता हैं, बड़े नेता हैं, अपनी बात को मजबूती से रखते हैं, मजबूती से कहते हैं। चुनाव 2024 का नजदीक है। लोकसभा चुनाव से पहले मैंने आपको बताया कि उन्होंने जेजेपी को छोड़ा और कांग्रेस के कैंडिडेट चौधरी महेंद्र प्रताप को समर्थन दिया। महेंद्र प्रताप को समर्थन देने के बाद में चौधरी महेंद्र प्रताप चुनाव हार गए, कृष्णपाल गुर्जर चुनाव जीत गए। राजनीतिक दोराहे पर थे हर्ष कुमार, इधर जाएं या उधर जाएं। कांग्रेस को समर्थन बिना मांगे दिया था। भारतीय जनता पार्टी में उनका नाता टूट चुका था। 2014 के चुनाव में तो भाजपा से लड़े थे, लेकिन 2019 के चुनाव से पहले नाता टूट गया था भाजपा से। भाजपा के विधायक भी हैं आजकल प्रवीण डागर हथीन में। राजनीतिक दोराहे पर थे हर्ष कुमार, जाएं तो जाएं कहां। फैसला लिया पंचायत की, अपने समर्थकों की। उस पंचायत के अंदर, उस बैठक के अंदर फैसला हुआ और उन्होंने फैसला कर लिया कांग्रेस में विधिवत शामिल होने का। जब कांग्रेस में उन्होंने शामिल होने का फैसला लिया तो हमने भी आपके साथ वीडियो शेयर किया था कि आखिर हर्ष कुमार किस सोच के साथ आ रहे हैं। मैंने एक बात और भी चलाई थी कि फरीदाबाद की, खासकर पलवल जिले की जो त्रिदेव राजनीति है, यानी कि तिगड्डी, चौधरी उदयभान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष, होडल के नेता, चौधरी करण सिंह दलाल कांग्रेस के नेता, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नजदीकी रिश्तेदार, पलवल विधानसभा और हथीन विधानसभा, जहां कांग्रेस के पास पहले से ही मोहम्मद इजराइल जैसा दमदार चेहरा था, तो हर्ष कुमार की एंट्री। मैंने आपसे कहा था कि आखिर हर्ष कुमार कांग्रेस में आकर के कौन सी शर्त के साथ आ रहे हैं? क्या कांग्रेस उनके साथ सीट की बात कह रही है, उनको कांग्रेस टिकट देने की बात कह रही है? एक तरह से ये अंधेरा था, राजनीतिक अंधेरा इस पॉलिटिक्स के लिए कि क्या होगा अगर हर्ष कुमार आएंगे तो। हर्ष कुमार कांग्रेस में ज्वाइन हुए, पलवल के अंदर वो कार्यकर्ता सम्मेलन था, करण सिंह दलाल उसके आयोजक थे। उस बैठक के अंदर कार्यकर्ता सम्मेलन में कांग्रेस में शरीक हो गए, कांग्रेस में शामिल हो गए हर्ष कुमार। चौधरी उदयभान ने कहा था उस समय, संबोधन जो था उनका, चौधरी उदयभान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष, उन्होंने कहा था कि टिकट का फैसला तो राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे करते हैं।
अब harsh kumar आ तो गए, टिकट की बात बने कैसे, बात कहीं समझ नहीं आ रही थी कि आखिर हो क्या। एक सप्ताह पहले चौधरी harsh kumar ने होडल में फिर एक पंचायत की। पिछले सप्ताह एक स्थान है वहां गोविंद पैलेस, प्रमुख जगह है और वहां पर नेताओं की पंचायतें होती रहती हैं। उस पंचायत के अंदर जो पंच थे, ठोंडे थे, मुकदम थे, उसमें नजला गिरा चौधरी उदयभान पर। harsh kumar का होडल के अंदर राजनीतिक अपना असर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हथीन से वो चुनाव जीतते रहे, लेकिन होडल क्योंकि रिजर्व सीट है और जो चौधरी harsh kumar का अपना गांव है पालड़ी, वो होडल विधानसभा में जाता है। और इसी लिहाज से सबसे बड़ी समस्या ये थी कि आखिर harsh kumar जी को, क्योंकि एक तो मोहम्मद इजराइल हथीन में पहले से मजबूत दमदार चेहरा है, तो चौधरी harsh kumar एडजस्ट कैसे होंगे। और पार्टी में कांग्रेस में शामिल होने के बाद जो शुरू होती है प्रेशर पॉलिटिक्स, वो शुरू हुई harsh kumar की। पंचायत हुई, मैंने बताया आपको पिछले सप्ताह, और उस सप्ताह में चौधरी उदयभान को यह संदेश दिया गया कि भाई अगर आपने चौधरी harsh kumar को टिकट नहीं दिलवाया तो फिर होडल में भी समस्या होगी। प्रेशर पॉलिटिक्स चली, लगता है ये प्रेशर बना नहीं पाई चौधरी उदयभान पर। और वैसे भी सबसे प्रमुख बात ये होती है कि जहां एक एक सीट पर, जैसे हथीन का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूं कि मोहम्मद इजराइल के रूप में वहां दमदार चेहरा है, इजराइल चुनाव लड़े हैं, पिछला हारे हैं कांग्रेस से और मात्र थोड़े से वोटों से चुनाव हार गए थे। 2014 का भी चुनाव लड़े थे, उनके पिता चौधरी जलेब खान, वो भी हार गए थे। 2009 में निर्दलीय चुनाव जीते थे चौधरी जलेब खान। बात आ गई कि आखिर harsh kumar को एडजस्ट कैसे किया जाए, और जब नहीं बनी बात तो प्रेशर पॉलिटिक्स जो मैं आपको बता रहा हूं। अभी हाल ही में पंचायत हुई, पंचायत के अंदर जब ये बात चली कि अगर चौधरी उदयभान ने चौधरी harsh kumar को टिकट नहीं दिलवाया तो फिर उदयभान जी के लिए भी रास्ता आसान नहीं है, रहा आसान नहीं। ये प्रेशर पॉलिटिक्स है, लेकिन लगता है प्रेशर पॉलिटिक्स भी काम नहीं आई। अब दो दिन से एक चर्चाएं हैं पूरी राजनीतिक गलियारों के अंदर, और चर्चा ये है कि harsh kumar क्या फिर पार्टी बदलने जा रहे हैं। चर्चा यह है कि चौधरी harsh kumar भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं के संपर्क में हैं और इतने संपर्क में हैं कि उनका बहुत जल्दी कोई बड़ा ऐलान सामने आ सकता है। भारतीय जनता पार्टी में वो शामिल हो सकते हैं, ऐसी चर्चाएं बहुत तेज हैं इस समय। कितना इन चर्चाओं में दम है, हालांकि ना इसकी पुष्टि चौधरी harsh kumar कर रहे हैं क्योंकि हमारी उनसे बात हुई नहीं, टेलीफोनिक कनेक्शन उनसे करने की कोशिश की, दो तीन बार कॉल किया लेकिन कनेक्ट नहीं हो पाए। इधर भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता भी स्पष्ट नहीं कह रहे कि क्या harsh kumar उनके संपर्क में है, और कहा भी नहीं करते नेता, बताते भी नहीं है। चट्टान की तरह मजबूत रहने वाले नेता अगले पल बदल जाते हैं, पता भी नहीं चलता। खैर, अब ये चर्चा चल पड़ी है कि जब प्रेशर पॉलिटिक्स काम नहीं आई चौधरी उदय भान के सामने, तो फिर harsh kumar जी अब अपना रास्ता बदल रहे हैं और ये चर्चा है कि वो भाजपा में जाने की तैयारी है। उस भाजपा में जिसमें वो 2014 का विधानसभा चुनाव लड़े थे, 2014 से और फिर 18-19 के चुनाव आने से कुछ समय पहले तक वो भाजपा में रहे, लेकिन एकाएक उन्होंने भाजपा छोड़ करके जजपा ज्वाइन की और जजपा से चुनाव लड़ा जेजेपी से। अब अगर harsh kumar की ये वाली प्रेशर पॉलिटिक्स कांग्रेस में नहीं चली तो फिर वो क्या भारतीय जनता पार्टी में अगर जा रहे हैं, जो सूत्र बता रहे हैं कि उनकी भाजपा के बड़े नेताओं से बातचीत चल रही है, संपर्क में है, तो फिर ये मोहब्बत बिना शर्त वाली होगी भाजपा से और या फिर कोई शर्त रखी जा रही है। अब अगर harsh kumar जी को भारतीय जनता पार्टी में बिना शर्त के जा रहे हैं तो फिर क्या गारंटी है कि उनको टिकट मिलेगा? और अगर टिकट की गारंटी नहीं है तो फिर जा क्यों रहे हैं? उसके पीछे कारण क्या है? बात यह आ जाती है कि क्या harsh kumar अगर भारतीय जनता पार्टी में जाते हैं, उनको टिकट नहीं मिलता, तो क्या फिर वो भाजपा छोड़कर चुनाव लड़ेंगे? और अगर भारतीय जनता पार्टी उनको टिकट दे देती है तो फिर माहौल क्या रहेगा? क्योंकि भाजपा के पास वहां पर विधायक हैं अभी प्रवीण डागर, और प्रवीण डागर विधायक के साथ साथ वहां पर भाजपा का अच्छा कैडर बन चुका है और उस कैडर के अंदर उस कैडर के अंदर जो नेता हैं वो प्रवीण डागर हैं, मनोज रावत हैं, केहर सिंह रावत हैं, योगेंद्र सहरावत हैं, रश्मि सहरावत हैं, बहुत सारे नाम हैं जो भाजपा की टिकट की दावेदारी में भी हैं और कैडर के अंदर रच बस चुके हैं। इस हालात में सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या harsh kumar का अब भारतीय जनता पार्टी में चलने के जाने की या भाजपा ज्वाइन करने की जो बातें चल रही हैं किसी प्रेशर पॉलिटिक्स का हिस्सा हैं? क्या उन्होंने जो पंचायत की होडल के अंदर पिछले दिनों, वो भी क्या चौधरी उदय भान पर प्रेशर बनाने की रणनीति थी? और सबसे बड़ी बात कि राजनीति के अंदर प्रेशर पॉलिटिक्स कितनी सक्सेस हो सकती है और क्या harsh kumar को अब किसी पार्टी का टिकट कांग्रेस या बीजेपी का मिल सकता है हथीन विधानसभा के लिए? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।